नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। सुपर टेट, यूपी टेट, रीट सभी के एग्जाम हैं, तो उन्हीं के लिए हम आपको Practice Set करा रहे थे, उसी को हम फिर से कंटिन्यू कर रहे हैं। जहां पर इससे पहले हम इंग्लिश के प्रश्न वाला जो पोर्शन था वो देख चुके थे। साइड में आई बटन में पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। उसी के आगे के आज हम देखेंगे 30 प्रश्न, जिसमें से 10 प्रश्न आपके पर्यावरण और सामाजिक अध्ययन के देखेंगे, 10 प्रश्न हम शिक्षण कौशल के देखेंगे और 10 प्रश्न हम बाल मनोविज्ञान के देखेंगे। और जो पैटर्न आपका है ये, ये सुपर टेट का जो है वो पैटर्न है, पर जो प्रश्न आपके हैं वो सभी यूपी टेट और सभी के लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो किसी की भी आप तैयारी कर रहे हो शिक्षक भर्ती से संबंधित, तो आप यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर 71 से। 71 प्रश्न कह रहा है कि जो प्लूटो यम है उसको ग्रह की श्रेणी से निकाले जाने का कारण जो है वो क्या था? आकार में पृथ्वी के उपग्रह से छोटा होना, इसकी कक्षा का वृत्ताकार नहीं होना, वरुण ग्रह की कक्षा को काटना या फिर सभी। और कब हटाया गया था ये भी आपको मैं अभी बताऊंगा। पहले जल्दी से बताइए इन चारों ऑप्शन में कौन सा जो है वो सही होगा। तो चलिए बात करते हैं आंसर की। ऑप्शन एबीसीडी में से तो आप क्या कहेंगे, तीनों ही कारण आपके बिल्कुल सही हैं, तो ऑप्शन नंबर डी वाला उपर्युक्त सभी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। अब यहाँ पर कब हटाया गया था, तो सन 2006 में हटाया गया था, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। और चाहे तो आप तारीख भी याद रख सकते हैं, वो तारीख थी आपकी 24 अगस्त 2006 की। और यहाँ पर जो पॉइंट लिखे हैं, आकार में पृथ्वी के उपग्रह से छोटा होना, इसकी कक्षा का वृत्ताकार नहीं होना, वरुण ग्रह की कक्षा को काटना, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और प्लूटो को यम कहते हैं और साथ ही साथ ये सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा बौना ग्रह के रूप में भी जो है वो जाना जाता है। 72 प्रश्न है कि दिल्ली में संपन्न हुई अप्रैल 1998 की अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सुविधा की प्रथम बैठक का जो उद्घाटन है वो किसने किया था? मनमोहन सिंह, सोनिया गांधी, तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी या फिर प्रणब मुखर्जी। तो चार ऑप्शन में बताना है आपको कौन सा सही होगा। बात करते हैं आंसर की इन चारों ऑप्शन में, तो आप कहेंगे तत्कालीन जो प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी, उन्होंने ही दिल्ली में संपन्न हुई अप्रैल 1998 की अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सुविधा की प्रथम बैठक का उद्घाटन किया था, क्योंकि पर्यावरण अध्ययन भी सामाजिक अध्ययन के साथ ही आपका कोर्स में है। 73 प्रश्न कह रहा है कर्क रेखा किसे कहते हैं? चार ऑप्शन दे रखे हैं, बताना है आपको साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश या फिर दक्षिणी अक्षांश या फिर सूर्य से लंबवत दूरी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कर्क रेखा इनमें से किसे जो है वो कहते हैं? तो चलिए बात कर लेते हैं आंसर की इन चारों ऑप्शन में। तो बिल्कुल आपका साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश आपकी कर्क रेखा जो है वो होती है। और जब दक्षिणी अक्षांश के संदर्भ में बात की जाए तो मकर रेखा होती है। और जब जीरो डिग्री की बात की जाए तो आपकी भूमध्य रेखा होती है। और भूमध्य रेखा को ही हम विषुवत रेखा के नाम से भी जानते हैं। ये सभी पॉइंट आपके दिमाग में होने चाहिए।
74 प्रश्न कह रहा है कि हिंद महासागर की प्रमुख धाराएं इसमें से कौन सी है? मोजाम्बिक धारा, अगुलहास धारा, मेडागास्कर या फिर सभी। हिंद महासागर की धारा के संदर्भ में प्रश्न जो है वो पूछा गया है। धाराओं से भी प्रश्न काफी पूछ लिए जाते हैं। यदि आप सुपर टेट का प्रीवियस ईयर का पेपर उठा के देखेंगे तो वहां पर भी प्रश्न धारा से पूछा गया है। तो इन चारों ऑप्शन में से बात करते हैं आंसर की, तो आपका ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। अच्छा, ये भी बहुत पूछा जाता है कौन सी इसमें ठंडी धारा है, कौन सी गर्म धारा है। तो जैसे मोजाम्बिक धारा है ये आपकी गर्म धारा होती है, जो अगुलहास धारा है ये आपकी ठंडी धारा होती है। इसी प्रकार ऑस्ट्रेलियाई धारा भी इसी में आती है जो कि गर्म धारा होती है। दक्षिण विषुवतीय रेखीय धारा भी होती है, वो भी गर्म धारा होती है। और अगर प्रशांत महासागर की धारा पूछा जाए तो क्यूरोसियो की धारा बहुत पूछी जाती है। अटलांटिक महासागर की धाराओं में फ्लोरिडा की धारा बहुत पूछी जाती है, गल्फ स्ट्रीम बहुत पूछी जाती है। तो ये कुछ धाराएं हैं जिनको आप ध्यान रखिएगा। 75 प्रश्न की बात करते हैं कि तापक्रम के आधार पर सममंडल का उपखंड जो है वो क्या है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल या फिर सभी। तो इन चारों ऑप्शन में बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। चलिए बात करते हैं आंसर की, तो आपका आंसर जो है ऑप्शन, वैसे यहाँ पर जो प्रश्न पूछने का तरीका है उसको सही तरीके से नहीं गया है, मैं आपको सारी जानकारी प्रदान करता हूँ। सबसे पहले अगर बात करें क्षोभ मंडल की, तो जैसे जैसे आप इसमें ऊंचाई बढ़ते हैं तो नीचे से ऊपर जाने पर 6 से 5 डिग्री सेल्सियस या कहीं कहीं 6.5 करके भी लिखा रहता है, तो 6.5 या 6 से 5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है वो प्रति किलोमीटर की दर से आपका घटता जाता है जैसे जैसे क्षोभ मंडल में ऊपर बढ़ते हैं। समताप मंडल में क्या होता है, तापक्रम के आधार पर ही प्रश्न पूछा गया है, तो समताप मंडल में क्या होता है, समान ताप रहता है, तभी यहाँ पर आप देखते हैं वायुयान उड़ाने संबंधी जो चाहिए होती है स्थितियां वो यहाँ पर विद्यमान होती है। परंतु समताप मंडल में भी जैसे जैसे आप थोड़ा सा ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ बढ़ते हैं तो जो टेम्परेचर होता है वो इंक्रीज होने लगता है। और इसी रीजन से ही जो पराबैंगनी किरणें होती हैं उनका ओजोन परत के द्वारा अवशोषण भी होता है। फिर मध्य मंडल की बात करें जिसे मेसोस्फीयर कहते हैं, तो इसमें नीचे से ऊपर जाने पर जो टेम्परेचर होता है वो घटता जाता है और घटते घटते आप कहेंगे मध्य मंडल की जो सबसे ऊपरी वाली सीमा होती है वो पृथ्वी का सबसे ठंडा स्थान भी कहलाता है। यूपी टेट में प्रीवियस ईयर में एक बार क्वेश्चन आ चुका है परतों में सबसे ठंडा स्थान, तो मध्य मंडल का औसत तापमान लगभग माइनस पचासी डिग्री सेल्सियस होता है। तो ये तीनों के बारे में अलग-अलग ध्यान रखिए, प्रश्न का पूछने का तरीका ऐसे होता है। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न 76 की तरफ। अच्छा, एक चीज जरूर ध्यान रखिएगा इन सबके इंग्लिश में नाम। क्षोभ मंडल का नाम होता है ट्रोपोस्फीयर, समताप मंडल का होता है स्ट्रेटोस्फीयर, मध्य मंडल का होता है मेसोस्फीयर, उसके बाद आपका आता है थर्मोस्फीयर और एक आता है आपका लास्ट में एक्सोस्फीयर। इसकी ट्रिक भी होती है trust me in the exam, तो वो भी आप याद रख सकते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। Trust me in the exam का जो ट्रस्ट का टी है उससे हो जाएगा ट्रोपोस्फीयर, ट्रस्ट का जो एस आ रहा है ट्रस्ट में।
वो एस से आपका इंग्लिश में नाम है स्ट्रेटोस्फेयर। फिर ट्रस्ट के बाद मी है, मी से mesosphere. Trust me in the exam, तो दा जो आ रहा है उस दा से थर्मोस्फेयर, और एग्जाम का जो ई आ रहा है उससे आपका एक्सोस्फेयर। तो कई बार प्रश्न में आप पूछा जाने लगा है कि नाम आपको ऑप्शन में हिंदी में ना दे करके इंग्लिश में ही दिए होते हैं, तो आपको बताना, जैसे आपसे पूछ लेते हैं मौसम संबंधी घटनाएं कहाँ होती है, आप सभी जानते हैं क्षोभ मंडल में होती है, पर वही जब इंग्लिश में नाम दिए होते तब कंफ्यूज आप हो जाते, तो ट्रिक ध्यान रखिएगा। 76 प्रश्न कह रहा है पूर्वी घाट किन पहाड़ियों से निर्मित है? नीलगिरी, पालकोंडा, नल्लमलाई या फिर सभी। चार ऑप्शन में कौन सा जो है वो सही होगा? तो चलिए बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में, तो आप कहेंगे सभी जो है आपका हो जाएगा नीलगिरी, पालकोंडा, नल्लमलाई, यानी कि सभी से जो है निर्मित है। 77 प्रश्न कह रहा है 1924 जो है उसका बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन निम्न में से किसके विरुद्ध था? मंदिरों का भ्रष्टाचार, हिंसा, राजनैतिक नेताओं की गिरफ्तारी या फिर सांप्रदायिकता। आपसे पूछा गया है 1924 का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन। तो चलिए बात करते हैं फिर आंसर की। इन चारों ऑप्शन में तो मंदिरों के भ्रष्टाचार से संबंधित था, मंदिरों के भ्रष्टाचार के विरुद्ध एक सत्याग्रह था, तीर्थयात्री जो थे उन्होंने किया था, वहां के जो महंत थे वहां के उनके खिलाफ किया था, जिसका जो नेतृत्व है यदि ये पूछा जाए किसने किया था तो स्वामी सच्चिदानंद जो है उन्होंने जो है वो किया था, और उन्होंने गिरफ्तारी देकर अपना विरोध भी जो है वो दर्ज कराया था। अगला है 78 प्रश्न कि जैव विविधता से संपन्न होने वाले वन जो है वो कौन से हैं? टुंड्रा वन, भूमध्य रेखीय घने जंगल, मानसूनी या फिर बी और सी दोनों। तो इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो जैव विविधता से संपन्न होने वाले जो वन है वो आपके भूमध्य रेखीय घने जंगल भी हैं और साथ ही साथ मानसूनी भी हैं, यानी कि बी और सी दोनों जो है आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 79, दामोदर जो है वो किसकी सहायक नदी है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट भी है। चार ऑप्शन है बताना है आपको, गंगा, हुगली, पद्मा या फिर स्वर्ण रेखा। और वीडियो पसंद आ रहा हो तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा, ताकि इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न हम आपको प्रैक्टिस कराते रहें। टॉपिक वाइज भी आप पढ़ते रहें, प्रैक्टिस भी करते रहें, दोनों चीजें जरूरी हैं। तो सभी लोग वीडियो लाइक और शेयर करते रहिएगा। आंसर की बात करते हैं, दामोदर किसकी सहायक नदी है? तो आप क्या कहेंगे? बिल्कुल आपका ऑप्शन बी वाला हुगली नदी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। दामोदर नदी जो है वो हुगली नदी की एक सहायक नदी है और ये झारखंड और जो पश्चिम बंगाल है उससे होकर पश्चिम से पूर्व दिशा में बहती है। फिर से झारखंड और पश्चिम बंगाल से होकर पश्चिम से पूर्व दिशा में बहती है।
और ज्यादा आप अगर ये ध्यान याद रखना चाहें तो नदी की कुल लंबाई लगभग 541 किलोमीटर है, इसका आधा हिस्सा लगभग झारखंड में है, आधा हिस्सा पश्चिम बंगाल में है। और अगर पठार के संदर्भ में बात करें तो नदी का जो उद्गम है वो झारखंड के छोटा नागपुर पठार की पहाड़ियों से होता है। 80 लास्ट प्रश्न है इस पोर्शन का, क्योंकि हम दस दस प्रश्न करके आपका जैसा सिलेबस में वैसे ही देख रहे हैं। इस 80 नंबर प्रश्न है पर्यावरण और सामाजिक अध्ययन पोर्शन का कि मध्य रात्रि का सूर्य दिखाई देता है, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, भूमध्य रेखा या फिर कर्क रेखा। तो आपको बताना है मध्य रात्रि का सूर्य दिखाई देता है। तो आंसर की चलिए बात करते हैं। तो आपका जो ग्लोब में उत्तरी ध्रुव होता है, जिसे हम आर्कटिक क्षेत्र के संबंध में भी कह सकते हैं, तो वही आपका होगा मध्य रात्रि का जो सूर्य है वो उत्तरी ध्रुव पर दिखाई देता है। ऑप्शन में अगर आर्कटिक क्षेत्र हो तो वो भी आपका सही होगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि मध्य रात्रि जो है इसके सूर्य का देश किसे कहते हैं, तो ये किसे कहते हैं, ये नॉर्वे को कहते हैं। ये भी एक्स्ट्रा ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ से हमारा नेक्स्ट पोर्शन शुरू हो रहा है, जो कि आपका किसका है, शिक्षण कौशल का। 10 प्रश्न शिक्षण कौशल के आते हैं। 81 प्रश्न है, बालक के सामाजिकता का परीक्षण किस विधि द्वारा किया जाता है, उपचारात्मक, समाजमिति, प्रयोगात्मक या फिर साक्षात्कार। सामाजिकता का परीक्षण पूछा गया है, समाज से संबंधित जो परीक्षण आपको करना है बालक का, उसके लिए कौन सी विधि सबसे उपयुक्त होगी। बात करते हैं चलिए आंसर की। तो इन चारों ऑप्शन में उपचारात्मक तो सुधार के लिए होता है, प्रयोगात्मक प्रयोग संबंधी है, साक्षात्कार समाजमिति में समाजमिति विधि आपका बिल्कुल सही होगा, यही आपका होगा। 82 प्रश्न कह रहा है प्राथमिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है, शारीरिक और मानसिक विकास करना, परस्पर सद्भावना और सहयोग की भावना विकास करना या विकसित करना, आत्माभिव्यक्ति की क्षमता विकसित करना या फिर सभी। तो प्राथमिक शिक्षा के उद्देश्य में अगर आप देखेंगे तो पहला तो बिल्कुल होता है सद्भावना और सहयोग की भावना बिल्कुल होती है। जब दो ऑप्शन सही है तो तीसरा भी सही होगा। यहाँ पर आंसर आपका उपर्युक्त सभी जो है सही हो जाएगा। 83 प्रश्न आपका है कि समावेशी शिक्षा के पीछे मूलाधार यह है कि समाज में विभिन्नता है और विद्यालयों को इस विभिन्नता के प्रति संवेदनशील होने के लिए समावेशी होने की आवश्यकता है। कहने का मतलब है कि अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग लोग टाइप के रह रहे हैं, अलग-अलग छात्रों को लेकर एक साथ सम्मिलित करते हुए शिक्षा प्रदान करना, उसी के संदर्भ में संवेदनशीलता बनाए रखना, ये पहले ऑप्शन में कह रहा है। दूसरा कह रहा है प्रत्येक बच्चे के निष्पादन के लिए मानक एक समान तथा मानकीकृत होने चाहिए। हमें विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के ऊपर दया करने की आवश्यकता है या फिर विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए अलग विद्यालयों की व्यवस्था करना लागत प्रभावी है। बताइए इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा। तो अलग से अगर आप विद्यालय की व्यवस्था कर रहे हैं तो बिल्कुल गलत है। समावेशी मतलब ये है कि उन्हीं में ही जो सामान्य बच्चे उन्हीं में शामिल करके शिक्षा प्रदान करने, तो चौथा तो कट जाएगा। दया करने को लेकर आप ऐसा कभी कुछ भी नहीं करेंगे तो सीटेट में आप पढ़ते ही चले आ रहे हैं। बी वाला ऑप्शन कह रहा है कि मानक एक समान तथा मानकीकृत होने चाहिए प्रत्येक बच्चे के, तो ऐसा नहीं है, किसी को विशेष आवश्यकता है तो उसके अनुसार उसको शिक्षा देंगे। तो ए वाला आपका बिल्कुल सही होगा, जो कि मैंने पहले ही सबसे आपको बता दिया कि विभिन्नता है, विद्यालयों को ये जो विभिन्नता है उसके प्रति संवेदनशील होने के लिए समावेशी होने की आवश्यकता है। 84 प्रश्न देखते हैं। 84 है कि अधिगमकर्ता का स्वनियमन का क्या अर्थ है? अपने सीखने का स्वयं अनुवीक्षण करने की योग्यता, विद्यार्थी निकाय द्वारा बनाए गए जो नियम है और विनियम है वो, स्व अनुशासन और नियंत्रण, या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि जो स्वनियमन है इसका क्या अर्थ है, अधिगमकर्ता के संदर्भ में कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका स्व अनुशासन और नियंत्रण नहीं होगा, निकाय द्वारा बनाए गए नियम और ये नहीं होगा। पहला वाला बिल्कुल सही होगा कि अपने सीखने का स्वयं आप जो है अनुवीक्षण करने की योग्यता रखें, तो अधिगमकर्ता का स्वनियमन का अर्थ ही जो है ये होता है। अगला प्रश्न 85 कह रहा है कि प्रभावशाली प्रबंधकीय नियंत्रण के मूल तत्व क्या हैं? उपयुक्तता है, स्पष्टता और समझने की सुगमता है, आवश्यकता अनुसार नियंत्रण प्रणाली है, फिर सभी। तो इन चारों ऑप्शन में से आप क्या कहेंगे कि प्रभावशाली अगर प्रबंधकीय नियंत्रण की बात की जाए तो उपयुक्त तो सबसे जरूरी है, स्पष्टता और समझने की सुगमता भी हो, सुगम मतलब आसानी से हो, तो जब दो ऑप्शन सही है तो आवश्यकता अनुसार नियंत्रण प्रणाली भी आ जाएगा, आंसर आपका उपर्युक्त सभी जो है वो हो जाएगा। 86 देखते हैं। 86 कह रहा है कि छात्रों के मूल्यांकन के लिए सामान्यतः निबंधात्मक प्रश्नों का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार के प्रश्नों की सबसे बड़ी खामी क्या है, कमी क्या है उसमें? जो निबंधात्मक प्रश्न होते हैं, अगर आप उससे किसी बच्चे का आकलन कर रहे हैं, मूल्यांकन कर रहे हैं, तो उसमें क्या कमी है? ये जो प्रश्न है उनमें वस्तुनिष्ठता और विश्वसनीयता की कमी होती है, या ये प्रश्न विद्यार्थी के लेखन कौशल की जांच के लिए सही नहीं होते हैं, या फिर इन प्रश्नों की सहायता से किसी प्रकार का मूल्यांकन ही संभव नहीं है, या फिर सभी। तो आप क्या कहेंगे? बिल्कुल कि अगर आप कहें कि किसी प्रकार का मूल्यांकन संभव नहीं है तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जो आपके निबंधात्मक होते हैं उसमें लेखन कौशल भी तो पता चलता है, आपकी अभिव्यक्ति की क्षमता भी तो पता चलती है, कितना आप लिख सकते हैं आसान से आसान भाषा में। तो आपका सी जब नहीं होगा तो उपरोक्त तो सभी भी कट जाएगा। बी ऑप्शन कह रहा है लेखन कौशल की जांच के लिए सही नहीं होते, तो ऐसा भी नहीं है, सही तो होते हैं पर उतने उपयुक्त नहीं होते हैं जितने वस्तुनिष्ठता और वाले जो प्रश्न यानी कि जो एमसीक्यू वाले प्रश्न होते हैं वो होते हैं।
क्योंकि निबंधात्मक में अपने अनुसार विचार रखता है तो उसे एग्जैक्ट आप मूल्यांकन किसमें ज़्यादा करते हैं, वस्तुनिष्ठता वाले प्रश्न। तो यही आप कहेंगे वस्तुनिष्ठता और विश्वसनीयता की कमी होती है, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है कि एक कुशल प्रशासक के गुण जो है वो है नियंत्रण संबंधी एकता, निर्देशन संबंधी एकता, अनुशासन या सभी। तो सभी ये आपको स्पष्ट समझ में आ रहा है कि एक कुशल प्रशासक के गुण में ये भी होता है, उसके अंदर नियंत्रण संबंधी एकता भी होनी चाहिए, निर्देशन संबंधी भी होनी चाहिए, अनुशासन तो सबसे ज्यादा जरूरी है, तो उपयुक्त सभी आपका हो जाएगा। 88 प्रश्न कह रहा है कि सीखने के अंतः दृष्टि सिद्धांत, तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, गेस्टाल्टवादी सिद्धांत, पावलोव, जीन पियाजे या वाइगोत्स्की। सीखने के अंतःदृष्टि सिद्धांत को किसने जो है वो बढ़ावा दिया, ये आपसे प्रश्न में पूछा गया है। बात करते हैं चलिए आंसर की, तो आपका इन चारों ऑप्शन में गेस्टाल्टवादी सिद्धांत जो है आपका सही हो जाएगा। 89 प्रश्न आपका है कि शिक्षण का अधिगम आधारित विशिष्ट सिद्धांत है, अंतःक्रिया का सिद्धांत, आत्मीयता का सिद्धांत, स्वाभाविक क्रम का सिद्धांत या फिर सभी। इन चारों ऑप्शन में से शिक्षण का अधिगम आधारित विशिष्ट सिद्धांत कौन सा है? बात कर लेते हैं आंसर की, तो बिल्कुल आपका ऑप्शन डी वाला सभी हो जाएगा। अंतःक्रिया तो मैंने अभी एक प्रश्न ही कराया था, आत्मीयता भी होता है और स्वाभाविक क्रम का सिद्धांत भी होता है। लास्ट प्रश्न इस पोर्शन का है, इसके बाद के प्रश्न आपके जो नेक्स्ट पोर्शन है बाल मनोविज्ञान उसके स्टार्ट होंगे। तो 90 नंबर प्रश्न है कि बोलना सीखना एक लंबी और जटिल प्रक्रिया है, ये मत किसका है? हरलॉक का है, वुडवर्थ का है, जी ए हॉल का है या फिर वॉल्ड्रिज का है। इस प्रकार से चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। बात करते हैं चलिए आंसर की, तो आपका आंसर यहाँ पर हरलॉक जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा कि बोलना सीखना एक लंबी और जटिल प्रक्रिया है। हरलॉक ने ये जो है स्टेटमेंट दिया था। देखते हैं हमारे अब बाल मनोविज्ञान के प्रश्न जो कि आपके 91 से जो है वो स्टार्ट होना है। वैयक्तिक विभिन्नता पर आधारित शिक्षण प्रविधि कौन सी है? वैयक्तिक विभिन्नता मतलब हर व्यक्ति इंडिविजुअल अलग अलग होता है, उसी के संदर्भ में सब में अलग अलग विशेषताएं होती हैं। तो क्रियात्मक विधि शिक्षण प्रविधि आपको बतानी है, संविदा विधि, वार्तालाप विधि या फिर सभी। तो चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? आप कहेंगे चारों ही आपके बिल्कुल सही हैं, तो उपर्युक्त सभी विधियां आ जाएंगी। 92 प्रश्न कह रहा है इनमें से कौन सा अधिगम निर्योगिता जो है उसका कारण हो सकता है। निर्योगिता का कारण अधिगम के संदर्भ में पूछा गया है। सांस्कृतिक विविधता, शिक्षक की अभिक्षमता, समवयस्कों की उदासीनता या फिर अभिभावक द्वारा बच्चे के जन्म से पूर्व नशा करते रहना। तो अधिगम निर्योगिता इनमें से किसके कारण हो सकती है? तो स्पष्ट पढ़ने में ही आपको समझ में आ रहा है, बिल्कुल अभिभावक द्वारा बच्चे के जन्म से पूर्व नशा करते रहना, यही आपका अधिगम निर्योगिता का कारण हो सकता है। तो डी वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
93 प्रश्न कह रहा है कि वाणी बाधित जो बच्चे हैं उनके लिए सहायक उपकरण कौन सा होता है? जो बोलने में किसी प्रकार से असमर्थ है या वाणी बाधित है तो चित्र सहायक उपकरण होगा, प्रतिमा होगा, दोनों होगा या इनमें से कोई नहीं। तो आप क्या कहेंगे? चित्र के माध्यम से भी आप उन चीजों को समझा सकते हैं और प्रतिमा का भी यूज करके तो आपका ए और बी दोनों जो है आपका हो जाएगा। 94 प्रश्न कह रहा है अस्थिबाधित जो बालक हैं उनके लिए चाहिए बैसाखी चाहिए, ट्राईसाइकिल चाहिए, बंधनी चाहिए या फिर सभी। तो देखिए ट्राईसाइकिल अस्थिबाधित के लिए चाहिए, आप सभी जानते हैं। बैसाखी भी चाहिए अगर अस्थिबाधिता का जो लेवल है वो बहुत ज्यादा नहीं है तो बैसाखी से काम चल सकता है। और जब दो ऑप्शन सही है तो बंधनी अगर आपने नहीं भी सुना है तो ये भी इसमें आ जाएगा, तो आप कहेंगे तीनों ही आपके सही है, उक्त सभी जो है वो सही हो जाएगा। 95 प्रश्न कह रहा है कि निर्देशन के विकास में आने वाली बाधाएँ क्या हैं? अध्यापक जो है उन पर अधिक कार्यभार, अध्यापक छात्र जो रेशियो है वो, या फिर दोनों, या फिर स्वतंत्र जीवन। ऑप्शन थोड़े से घुमा कर दिए गए हैं, पर आप क्या कहेंगे निर्देशन के विकास में आने वाली बाधा सबसे पहली यही है कि जो अध्यापक है उनके ऊपर अधिक कार्यभार, और दूसरी यही है कि जब अध्यापक छात्र का जो रेशियो होगा वो सही नहीं होगा, कि प-, अ-, छात्रों की संख्या बहुत ज़्यादा है, अध्यापक उनके तुलना में कम है, तो वो कार्यभार को भी बढ़ावा देगा। तो दोनों ही आपके व-, बाधाओं में जो है वो आएँगी। तो आंसर आपका ए और बी दोनों जो है वो सही हो जाएगा। स्वतंत्र जीवन किसी भी प्रकार से बाधा में जो है वो नहीं आएगा। 96 प्रश्न है, कोहलर निम्न में से किससे जो है वो संबद्ध है? अधिगम के सिद्धांत, व्यक्तित्व के सिद्धांत, अभिप्रेरणा के सिद्धांत या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हैं कि कोहलर ने अधिगम से संबंधित सिद्धांत दिया था। ए वाला आपका बिल्कुल सही होगा। और इन्होंने ही अलग-अलग प्रयोग के द्वारा अंतर्दृष्टि अथवा सूझ का सिद्धांत जो है वो दिया था। अंतर्दृष्टि अथवा सूझ का सिद्धांत पूछा भी डायरेक्ट जाता है। तो इन्होंने एक पुस्तक थी, वो आपको याद रखना है कि कोहलर जो है इन्होंने अपनी पुस्तक जिसका नाम था गेस्टाल्ट साइकोलॉजी, साइकोलॉजी की स्पेलिंग पी से स्टार्ट होती है, P S Y C H O L O G Y, और जी से गेस्टाल्ट की spelling G E S T A L T. तो गेस्टाल्ट साइकोलॉजी जो पुस्तक थी जो कि 1959 में प्रकाशित हुई थी, इसी पुस्तक में इन्होंने अपना अंतर्दृष्टि जो सिद्धांत थी उसकी व्याख्या की थी। अगला प्रश्न देखते हैं 97 कि बच्चे जो है उनको कक्षा में प्रश्न पूछने से रोकना चाहिए। आप कहेंगे कभी आप नहीं रोकेंगे, पूछने के लिए प्रेरित करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, दोनों तो आपका नहीं होगा, पूछने की अनुमति ही नहीं होनी चाहिए, कभी नहीं होगा। तो बी वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। जो आसान से प्रश्न है उसमें मैं आपसे ज्यादा समय नहीं ले रहा हूं, डायरेक्ट आंसर बता रहा हूं। 98 प्रश्न आपका देखते हैं कि अधिगम से संबंधित किसी विद्यार्थी की समस्या जो है उसमें सबसे अच्छा उपचार क्या होगा।
दिनात्मक शिक्षण, निजी शिक्षण का चुनाव, कठोर परिश्रम का सुझाव या फिर पुस्तकालय में निरीक्षण अध्ययन। चार ऑप्शन है, बताना है आपको कि कौन सा जो है वो सही होगा। अधिगम से संबंधित कोई विद्यार्थी की समस्या का सबसे अच्छा उपचार है। आंसर की बात करते हैं तो आप कहेंगे दिनात्मक जो शिक्षण है ये आपका सही होगा। निजी शिक्षण नहीं आप करेंगे क्योंकि समावेशी शिक्षा में सभी को समान, कठोर परिश्रम कोई भी इलाज नहीं होता है क्योंकि जब समस्या आ रही है तो उसको धीरे धीरे सॉल्व किया जाएगा और पुस्तकालय में निरीक्षण से आप अपने आप चीजें नहीं आ जाती है तो ए वाला आपका सही हो जाएगा। अगला देखते हैं 99, मानसिक रूप से स्वस्थ जो अध्यापक है उसकी विशेषता क्या है? कि वो अधिक संवेदनशील है, वह संवेदनात्मक रूप से संतुलित है, दोनों है, या उसे सख्त अनुशासन पसंद है। तो आप क्या कहेंगे कि वह संवेदनात्मक रूप से संतुलित है, जब मानसिक रूप से स्वस्थ अध्यापक है तो उसकी सबसे बड़ी तो विशेषता यही हो जाएगी। पर वो अधिक संवेदनशील है ये आप नहीं कह सकते, क्योंकि जो स्वस्थ है तो हर चीज के प्रति अपनी संवेदनशीलता नहीं प्रकट करेगा, तो केवल बी ऑप्शन ही होगा, ए और बी दोनों जो है वो आपका नहीं होगा। देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न। इसके बाद एक प्रश्न, इसके बाद के जो प्रश्न कराएँगे हम, जिसमें जो सामान्य ज्ञान और समसामयिक घटनाओं पर आधारित प्रश्न है उसका प्रश्न हम पूछेंगे और ये हमारा लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का। और वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइएगा और टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जुड़ भी सकते हैं सर्च करके। तो लाइक सभी लोग वीडियो को अवश्य कर दीजिएगा। लास्ट प्रश्न देखते हैं, साइजोइट वर्ग में किस प्रकार के बालक आते हैं? चलिए यही प्रश्न हम आपसे पूछ लेते हैं और सभी लोग इस वीडियो का आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। इसके बाद वाले प्रश्न जो आपके हैं वो नेक्स्ट पोर्शन के हैं, वो हम देखेंगे नेक्स्ट दिन। तो ऑप्शन ए है साइजोइड वर्ग में किस प्रकार के बालक आते हैं, मोटे स्वस्थ तथा लंबे शरीर वाले। ऑप्शन बी है दुबले पतले तथा लंबे शरीर वाले। ऑप्शन सी है प्रतिभाशाली बालक। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो option A B C D केवल बताइएगा कि हंड्रेड का कौन सा सही होगा, सभी लोग वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके। और एक प्रश्न हम अगला वाला जो पोर्शन है वहां से भी प्रश्न पूछ रहे हैं और वो प्रश्न आपके लिए है कि पचासवां अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ जो है वो संपन्न हुआ। ये आपका करंट अफेयर और जीएस वाला जो पोर्शन है उससे है। ए ऑप्शन है, इस प्रश्न को मान लीजिए आप 101। तो ए ऑप्शन है आपका मुंबई, बी ऑप्शन है आपका बैंगलोर, सी ऑप्शन है आपका भोपाल और डी ऑप्शन है आपका गोवा। तो मुंबई, दूसरा ऑप्शन बैंगलोर और तीसरा ऑप्शन भोपाल और चौथा ऑप्शन गोवा। तो इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा? अपना आंसर दोनों का ही, एक सौ नंबर वाला है और एक सौ एक वाला बताइएगा, हम देखेंगे आंसर इसका नेक्स्ट वाले वीडियो में।
और लाइव टाइमिंग है दोपहर के तीन बजे, आगे अगर बदलेगी तो मैं आपको सूचित कर दूंगा। और शाम के आठ बजे भी है जो कि मैथ के लिए है। तो मिलते हैं चलिए अगले वीडियो में। वीडियो को सभी के साथ शेयर, वीडियो पसंद आए तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।